नमस्कार फ्रेंट्स स्वागात एक बाट प्रेसे दा इस्टेडी लाइन में फ्रेंट्स आज कस वीडियो में हम लोग संविधान के सभी अनुसूचियों को पढ़ेंगे मैं मुईत करता हूँ कि मैं यहाँ पर आपको समझाऊंगा और बताऊंगा सायद ही आपने कभी ऐसी वीडियो देखियोंगी ठीक है चलिए इस वीडियो को आप लोग इंजुआ किजिए मैं आपको बता दूंँ फ्रेंट्स आप लोग जो टेलिग्राम जोइन कर रहे हो पता नहीं आप लोग ओरिजिनल कर रहे हो याँ डुप्लिकेट पता नहीं क्योंकि बहुत से ऐसे लो और चैनल यानि कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता हो तब सेडियो को सेयर कर दिजिएगा लाइक कर लिजिएगा ठीक है और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना में धूलेगा चलिए आगे बढ़ते हैं चलिए सबसे पहले हम लोग अनुसूची के बारे में जानते ह कि अनुसूची जब तयार हुआ था बन करके जब मुल्ट समिधान बन करके तयार हुआ था तब अनुसूची की संख्या कितने थी आठ आपसे कोसंस क्या पूछा जाएगा आपसे कोसंस यह पूछा जाएगा कि जब भारत में मुल्ट समिधान बन कर तयार हुआ था तब अनुसूचियों की संख्यां कितनी थी यानि की सेड्यूल कितने थे तो आपको बताना आठ थी लेकिन अभी परजेंट टाइम में कुल जो है बारा हो गए है अर्थात आपको जो है पहले आठ देखने को मिलता था अब अलग से चार और सेड्यूल को जोड़ा गया है इस तर भी कोई वेक्ति या भी देश का आदमी हो वो अगर सबसे पहले अनुसूची को पढ़ेगा तो सबसे पहले पर्थम अनुसूची को पढ़ेगा ठीक है और पर्थम अनुसूची में क्या बता गया है अपने देश का राज के बारे मता गया है साती के निसासित परदेश के के बारे में बताया गया है ठीक है वैसे भी कोई भी वेक्ती हो जब अनुसुची को पढ़ना चाहेगा तो सबसे पहले वो देश के बारे में जाना पसंद करेगा इसलिए इस तरह से जो है सबसे जो पहला अनुसुची है वो राज और केंदर सासित परदेश का उसमें उलेक क्या गया है आपको यह पता होनों चीए अभी वर्तमान में कुल 28 राज हैं कितने राज हैं 28 और केंदर सासित परदेशों के संख्यां जो है कुल देश के बारे में, राजि के बारे में, यानि की केनरसासित परदेश के बारे में, यह सबी का उलेक है, आगे बढ़ते हैं, दूइत की अनुसूची, इस अनुसूची में किसकी बाते कहीं गई है, तो वेतन के बारे में बताया गया है, साथी इसके भत्ते और पेंसन के बार तो आम जो आम लोग होते हैं उनके तो वेतन के बारे में नहीं बताया होगा सिधी सी बात है तो किसके बारे में बता गया है जो मंत्री लोग है जैसे राश्टपती उपराश्टपती राजपाल लोकसभाध्यक्ष इन सभी के जो वेतन होते हैं जो पेंसन होते हैं उनके बा पचास अजार साथ यह आपने लोकसवा अध्यक्ष का नाम सुना होगा ओम बीदला है अभी उन्हें भी 4 लाक रूपया मिलता है ठीक है इससे आप लोग ध्यान में रखेगा नेक्स जो है आपका तिरती अनुसूची यह तिरती अनुसूची तिरती अनुसूची में जो पद गरहन करते समय जो सपद गरहन लेते हैं मंतरी लोग उनके बारे में बताया गया है जैसे राष्टपती उपराष्टपती सुप्रीम कोट के नियादी सों या हाई कोट के नियादी सों यह सबी जो मंतरी होते हैं जो सपद गरहन लेते हैं उन कि आए आप तो उसके बेतन के बारे में पता चला चला कि भारत में एंड़ मंत्री कोंसा कर लिए वेत्व सामने ली आगर बढ़ते हैं चौथी नुजोची को consult Customer लोगर छानंकारी हुआ हो सकता है वीडियो थोड़ा अन्तक देखिए अब है चौती अनुसुची इसमें जो बाते कहें गई है राजसभा में परतिनिधित्यों के बारे में बाते की गई है आपने राजसभा के बारे में नाम सुना होगा एक होता है लोकसभा एक होता है राजसभा देखें यहां पर लोकसभा के बारे में बाते लोग सभा के बारे में नहीं तो देखिए इसका मतलब यह है कि परतियक राज को जितने भी MP भेजने की बात होती है अर्थात यह फिक्स होता है कि किस राज में कितने MP राज सभा में भेज जाएंगे यह फिक्स होता है कि किस राज से कितने MP राज सभा में भेज जाएंगे ठीक है इसे आप लोग ध्यान में रखेगा इसे जो चौती अनुसुची में रखा गया है साथी बात करें राज-सवा के जो सभापती होते हैं वो उपराष्टपती होते हैं और प्रजेंट टाइम में जो उपराष्टपती हैं वह वैंग्या नाइटूची ठीक है चलिए आ अनुसूचित जाती को SC आर अनुसूचित जन-जाती को ST कि ये जह होता है इसमें दलित लोग सामीर होते हैं अर्थ primary जिनें पहले समाज में दबाया गया था यानने कि tips 가장 जाति है जब समाज में इनको दबाया गया था अता है इनकी इस्थेति को ठेक कर ने अस्वार सुधारने के लिए इन्हें आरक्षन देने का प्राबधाउन किया गया है इनहें यह कोई पांचमी अनसुची में रखा गया थी है है किवा ट्रिक अलग जो समाज में पिछड गया है यानि को निकुट दबा दिया गया इन्हीं एसी या अनुषुचित जाती कहते हैं अब हम लोग समझते है अनुषुचत जन जाती क्या होता है देखे इसमें जो है आदिवासी लोग सामी होते है ठीक है पुराने समय की बात है कि यह जो लोग है वो जंगलों में रहा करते थे जिसके कारण जो है इनका खानपान पहनावा रहनसान भासा संस्कृति सब कुछ अलग था यानि कि आम लोगों के मुका दोनों को पाच्वी अनसुची में रखा गया है साथी जम लोग छटी अनसुची के बारे में पढ़ेंगे तो इसमें से ही किसके से सीडियूल ट्राइप के बारे में ही इसमें जो बाते कही गई है देखिए असंत्रिपूरा मिघाले और मिजोर्यम यह चार ऐसे राज हैं जिसमें二 घुट के लिए प्रशाशन का प्राप्धान यह एसे के लिए राजय के लिए अनुसुचित जहीं के लिए ठीक है देखिए इसमें क्या है आप लोग कैसे इसे ध्यान में रखेगा ध्यान में आपको याद रखना है क्योंकि यहां से क्या पुछा जाएगा आपको कि के लिए प्रशासन का प्राप्धन किनसे चार राज दिया गया है उने MA alcohol मेह दो चलिए बढ़ते हैं आगे साथने सुची चार्थार बात काई गई है टो गेंड्र और राज के बीच सक्ति के बटवारे की बात कही गई है देखे अगर सक्ति के बटवारे की बात नहीं कही जाती तो क्या होता कि किसी भी डिसीजन में केंद्र और राज में जगड़ा हो जाता लड़ाई हो जाती इसलिए सात्मी अनुसूची बहुत ही इंपोर्टेंट है एक्जाम की द इन तीनों चीज़ों को समझाता हूँ, आप लोग नहीं समझेंगे, यह संग सूची, राज सूची और समवर्ती सूची है क्या, और कैसे जो है केनर और राज के भी सक्ति का बटवारा किया गया है, चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं आपके लिए यहाँ पर नोट्स लिकर के लाया हूँ थोड़ी सी, अब उसके बार मैं आपको बताता हूँ, देखे, संग सूची, संग सूची मतलब केंदर सरकार, राज सूची मतलब आपने जाएं, इस्टेट जो गर्वर्मेंट होते हैं उनके बारे में, और जो समवर्ती सूची होते हैं, केंदर सरकार और संंगसूची का अंद्रगत्व है संग सूची में कितने विश है पहले जो संतानवे विशाई थे जिन पर केवल केंद्र कानउन बनाने का अधिकार था केंद्र को लेकिन अब ही परजेंट में सवोबался है संसूची में किपने विशे едECH wird कब inclined का कानून बनाने का अधिकार है इसमें राज का कोई अधिकार नहीं है ठीक है वही राज सुची की बात करें तो राज सुची में केबल राजियों को ये अधिकार है कि वो कानून कैसे बनाएगा ठीक है इसमें केंदर कोई भी जो है देखन अंदाजी नहीं करेगा देखे इसमें पहले जो 66 वि स्चीओं का प्राब्धान है अब संवर्ति सुची की बात कर लेते हैं थेंग है वैशी है जिसमें के सरकार और राजसरकार दोनों मिलकर के जो है समान सक्षची के साथ जो है कानून बना सकती है जिसमें पहले थे 47 बिसे अब रखा गया है 52 ठीक है 52 पर जो है अब राज सरकार साथी के अंदर सरकार दोनों मिलकर के काम करेंगे चले अब हम इन तीनों का सब्सक्राइब करने के अधिकार काह药ाए कानून विदेश मामलों में भाते करने के अधिकार । वो केंदर को है फिर जनगनना कराने का जो आधिकार है वो केंदर सरकार को है मुद्रा में कोई भी कुछ चेंजमेंट करना हो तो वह भी केंदर सरकार को है नागडिकता हो गया डाक हो गया यह सबी संग सुची के अंतरगत वर्नित है यानि कि इसमें केवल केंदर सरकार ही का पुलिस वेवस्था देखे अब कोई भी state में रहते हूं जैसे आँ भिहार में हूं या राश्थान में यूपी में कहीं भी यानि कि किसी भी राज से अगर विगुलंग करते हूं तो भीहार में जो पुलिस कैसे अगलगा कि SSC के exam में आपने सुना होगा कि कौन ऐसा चीज है जो समवर्ती सुची के अंतरगत आता है आपको कई बार सिक्षा जो है क्या सिक्षा जो है आपको कई बार option में मिला होगा देखने को जिहां सिक्षा का जो विशय होता है कारखाना जनसंख्यानी अंतरण ये सबी चीजे जो भी तूटी रह गए ओ तो आप मुझे comment box में जरूर काना कि इसमें कुछ कमी रह गई ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं आगे आठमी अनसुची में बाइस भासाओं का उलेक है ठीक है आठमी अनसुची में आपको कुछ बाते बताता हूं देखे पहले भारत में राज्यो आपको यह पता आनती है कि फहले दूर क कले शोधाराज के अधार पर गठन किया गया था जिसमें से पहला राज था आपका आंदरप्रदेश ठीक है तो इस तरह से questions पूचा जाता है कि यह भासा के अधार पर बनने वाला पहला- राज कोन बना था तो आपको बताना है आंद्र्परदेश आपको comment box में ये comment करके बताना है friends कि आंधर प्रदेश भासा के अधार पर बनने वाला पहला राज कब बनाता आपको ये date बताना यानि कि year बताना है ठीक है क्या बताना आपको वो वर्स का नाम बताना है जब आंधर प्रदेश भासा के अधार पर बनने वाला पहला राज ब हमें contrast कर जब हैं यानि पहले कितने थे फिर उसके बार कितुझा एक फिर पी Battle हिए फिर चार लोडा गया इसको आपाँ से संझेगा ठीक है जब जोडा गया इसका मतलब क्या हूं जब मतलब कोई नों कोई ऐसा समिधान संसोधन क्या जब इन्हें जोड़ा गया होगा हम समझने कि कौन सा समेधान कब जोई संसोधन क्या गया था और किन किन भासाओं को जोड़ा गया इसमें इसे आप लोगों को आप लोगों फिर इसमें जो है संसोधन हुआ और जोड़ा गया तीन और भासा को और यह 71 समिधान संसोधन के तहत 1992 में जोड़ा गया और यह 3 भासा कौन कौन से थी कौंकनी, मनिपूरी, नेपाली ठीक है यह 3 भासाओं को जोड़ी गई इसमें 3 में ठीक है फिर आता है अंती में आपका 4 भासा और जोड़ा गया आठ्मी अनिसुची में और यह चार भासा कब जोड़ा गया तो देखें यह बानवे यानिकी बानवे शमिधान संसोधन कि आठथ 2003 में जोड़ा गया 2003 में इसमें चारवह साय जोड़ी गई जिन में से आपका पहला भासा है क्या संथाली मेथली, डोगडी और बोडो यह चार भासाय थी जिन्हें अंतीम में जोड़ा गया इस तरह से टोटल जो अभी भारत में अगर पूछा जाए कि आठमी यानि सूची या भारत में कितनी भासाओं को मानेता दी गई है तो आपको याद रखना है 22 भासाओं को मानक भासाओं की मानेता दी गई यह फ्रेंड्स ठीक है और कई बार एक्जाम में पूछे गए हैं कि हिंदी को छोड़ कर देखें ट्रिक कैसे लगाया गया है कि हिंदी को छोड़ कर अभी भारत में कितनी भासाओं को मानेता दी गई है तो बहुत से बच्चे 22 मार के आ जाते हैं जबकि बोला गया है कि हिंदी को छोड़ कर यानि क कि 22 में से एक तो छोड़ दिए तो बचा कितना 21 तो आपको 21 करना होता है लेकिन बहुत से बच्चे फटा-फट 22 मार किया जाते हैं इसलिए को अच्छे से समझना है ठीक है पूछा क्या गया है बोला क्या गया है उसके अकोडिंग आंसर करना है ठीक है उमीद करता हूं मैं आठवी अनुसूची को भी समझा पाया हूंगा देखे मुल समयदान में यहीं तक जो है आपका अनुसूची का वर्णन किया गया था लेकिन इसके बाद कुछ सुधार आया यानि कि कुछ लाया गया चलिए मैं हम लोग समझते हैं जब मैं आपको बताया जब पलस का चीन इसका मतलब कोई ने कोई संसोधन किया होगा कुछ इस भी में किया होगा तब इसको जोड़ा गया है यानि कि अलग से जोड़ा गया है ठीक है चलिए अब समझते हैं नौवी अनुसूची जो उतना महत्पूर नहीं है चलिए मैं थोड़ी सी आपको बता देता हूं दसमी अनुसूची में आपका दल बदल समंधी प्राब्धाउन है चलिए मैं आपको यह समझाता हूं कि दसमी अनुसूची को कब जोड़ा गया था देखें दस्मी अनुसुची को 1985 में जोड़ा गया था कब 1985 में जोड़ा गया था किस समिधान संसोधन के तहत तो आपके आद रखना है 52 में समिधान संसोधन के तहत 1985 में दसमी अनसुची को जोड़ा गया था जिसके अंतरगत दल बदल कानून को यानि की दल बदल समंदित प्रापधान को रखा गया अब आपको ये समझना जरूरी है फ्रेंट्स के दल बदल आखिर है क्या देखे दल बदल इसके अंतरगत जब किसी भी दल के सांसद या विधा अगर वो अपनी मर्जी से पार्टी छोड़ देता है तो उसके सद्यसिता चली जाएगी समाप्त हो जाएगी ऐसा क्यों लाएगा फ्रेंट्स देखे होता क्या था मिलाए गया तो इससे जो पहले क्या होता था इससे पहले उनिस यूपचासी से पूर्व कई बार देखा गया कि राज नेता उस सत्ता को छोड़ करके जो लाब देने वाली सत्ता दूसरी सत्ता थी उसमें जाकर कि आप सामिल हो जाते थे ऐसे में क्या होता था जिसके साथ आप जुड़े थे उनकी तो सरकारी धेजर गिरना इस्टार्ट हो गया ठीक है तो ऐसा जो ना हो इसलिए दल बदल कानून को को लाए गया और यह 1200 को स्था द्रट चानुन किस नसुचि में तो दस यानिकि दल बदल ठीक है चलिए भ्यारुज सुचि पन्चाइती राज करना वश्टा कि यह गावं के लिए कि से लिए गौमों में फैंचाइती राजंसर०ान के तहेज कि लाएगा ता भाँ ऐसनी से आपर ध्याण में रbit derived देखिए अब यह पंचायती आज़एंड है ट्र typically्थ 19 व कर्कर करने का अधिकार डिया गया है तरी अच्छ schauen किरा जूट है राज्फ परखाण यानि की ब्लोक अस्तरिय पंचायत और जीला अस्तरिय पंचायत यह जो पंचायती राज के अंतरगत आता है ठीक है चलिए और अंतिम है आपके सामने बारवी अनसुची इस अनसुची के अंतरगत क्या है नगर निगम के बारे में अनगर पालिका के बारे में बता निगम क nuttersweek देते हैं कि कौन से सहर में नगर पाली का होंगी नहीं होंगी उनको इसे आप लोग ध्रा में रखेंगा यह सहर अस्थर्यय पंचाइट थो १ार इस चोहतरवे समीधान संसोधन के तहट उनिस्सो तिरावि में जोड़ा गया कभ उनिस्सो तिराविय में इसे सामिल किया गया तो कुछ न कुछ समीधान संसोधन किया होगा याने कि उसको किसी ना किसी समय याने कि किसी ना किसी वर्स में इसे जोड़ा होगा तो इसमें हम लोगों ने सभी चीज़ें देख ली जो की बहुत ही अच्छे से देखी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंच तब इस वीडियो को लाइक और से जरूर कर देज़ेगा और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर करके बताएं हाँ और एक बात अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इसका क्विज लेकर आऊं याने की ऑप्सिनल वाला जो क्वेस्टन्स लेकर आऊं तो आपको जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अभी तुरंट जा करके कीजिए ठीक है चले मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक क के लिए जहीं जे भारत